अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं रेशमा। मैं welcome करती हूं आपका tammos kitchen में। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे चावल की कुरकुरी क्रंची पपड़ी। अगर पपड़ी की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और आपके अपने चैनल tammos kitchen को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, देख लेते हैं हमने इसे बनाया कैसे है। हमने लिए यहाँ पर चावल का आटा, 2 कप लेंगे चावल का आटा और इसे मैं छान कर ले रही हूँ फ्रेंड्स।
2।
चावल के आटे को पहले मैं छान लूँगी। फ्रेंड्स, इस दिवाली में कुछ नया ट्राई करिए और ये चावल की पपड़ी ज़रूर बनाइएगा। चावल की papdi खाने में बहुत ही टेस्टफुल लगती है फ्रेंड्स। हमने ये दूसरा कप भी डाल दिए हैं, इसे भी हम छान लेते हैं। आटा हमारा छान कर हो गया है फ्रेंड्स। इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून साबुत जीरा। अब इसमें स्पाइसनेस के लिए हम डाल रहे हैं chilli flakes, 1 teaspoon chilli flakes डालेंगे। थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी धनिया डालेंगे और कड़ी पत्ते को भी बारीक बारीक काट कर डाल दीजिए। 1/4 टीस्पून नमक डाल देंगे और इसमें डालेंगे ये पीली मूंग दाल डाल रही हूँ फ्रेंड्स। इसे मैं 4 से 5 घंटे पहले भिगो कर रखी थी, उसका इस्तेमाल की। 1/4 कप हमने मूंग दाल लेकर 5 घंटे पहले भिगो कर रख दिए थे, इसे भी डाल दिए, थोड़ा सा मिक्स किए हूँ। अब इसमें डालेंगे 4 चम्मच घी, देसी घी का इस्तेमाल कर रही हूँ फ्रेंड्स। 4 चम्मच हमने घी डाले, इसे हम गर्म करेंगे और गर्म घी डालेंगे इसमें। घी मैंने साइड में गर्म होने के लिए रख दी हूँ चूल्हे पे और घी हमारा गर्म हो रहा है, तब तक हम इसे मिक्स कर लेते हैं चम्मच से अच्छे तरीके से। इसे पहले मैं मिक्स कर लूँगी और इसमें डालेंगे हम गरम गरम घी। ये देखिए हमारा घी हो गया है गरम। अब इसमें डाल देंगे 4 चम्मच घी। इस तरह से घी डालकर पहले चम्मच से मिक्स करेंगे फ्रेंड्स। घी गर्म है, हाथ जल जाएंगे। घी डालकर हमें फटाफट इसे मिक्स कर लेना है फ्रेंड्स, इस तरह से। अब चम्मच हटा देंगे हम इसमें से और हाथों से इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। घी डालने की वजह से इसमें थोड़ी सी गुठलियाँ टाइप लगता है फ्रेंड्स, इसलिए हम इसे हाथों से अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। जैसे हम मोइन डालते हैं ना फ्रेंड्स, मोइन डालकर हम आटे में मिला लेते हैं, उसी तरह से हम इसे भी मिला लेंगे। इस तरह से अच्छे तरीके से हम घी को आटे में मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स। अब लेंगे गर्म पानी, यानी ज़्यादा गर्म नहीं और ज़्यादा ठंडा नहीं है, हमारे हाथों को बर्दाश्त हो जाए इतना गर्म पानी है, गुनगुना सा पानी है फ्रेंड्स, ज़्यादा गुनगुना भी नहीं है, हल्का सा गर्म है ही। थोड़ा सा गर्म पानी लेकर हम इसे इस तरह से थिक डो बना लेंगे। गर्म पानी से ही बनाना है, ठंडा पानी बिल्कुल यूज़ नहीं करना है। अगर ये ठंडे पानी में बनेगा तो ये सही नहीं बनेगी पपड़ी, इसीलिए आपको इसे गुनगुने पानी में ही गूंदना है फ्रेंड्स। अगर papdi की रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और देखिए इस तरह से हम थोड़ा सा पोर्शन लेंगे इसमें से, हाथों पे थोड़ा सा मसल कर यानी कि पेड़ा बना लेंगे हाथों पे, जैसे हम आटे का बना लेते हैं रोटी बनाने के लिए। और एकदम हल्के हाथों से बेलना है फ्रेंड्स। अगर आप इसे दबाकर प्रेस करोगे, बेलोगे तो ये टूट जाएगी। एकदम हल्के हाथों से इसे थोड़ा सा चावल का आटा लगाकर हम बेल रहे हैं। ये देखिए इस तरह से सारी साइड से हमें इक्वल बेलना है फ्रेंड्स, कहीं से मोटा और पतला नहीं रखना है। ये देखिए ये साइज़ की बना रही हूँ फ्रेंड्स, आप चाहे तो छोटी छोटी बना लीजिए, मैं थोड़ी सी बड़ी रख रही हूँ। इस तरह से मैं दूसरी papdi भी बनाकर प्लेट में रखेंगे, एक कपड़ा रखकर उसमें रख दीजिएगा। अब रखें तेल गरम होने के लिए। तेल हमारा हो गया है गरम, फ्लेम को रखेंगे मीडियम और मीडियम फ्लेम पे इसे हम पहले डालेंगे।
थोड़े देर के लिए हम मीडियम फ्लेम पे ही इसे फ्राई करेंगे, फिर थोड़ा मीडियम टू हाई रखेंगे flame. Medium to high flame पे इसे हम फ्राई करेंगे फ्रेंड्स। फ्राई होने के लिए थोड़ा सा वक्त लगता है। ये देखिए, इस तरह से थोड़ा सा चम्मच से दबा दबा कर इसे आप फ्राई कर लीजिएगा। चावल की papdi खाने में बहुत ही क्रिस्पी और कुरकुरी लगती है फ्रेंड्स। इसे ट्राई ज़रूर करिएगा, इस दिवाली में ज़रूर बनाइए। ये देखिए, इस तरह से हमारी अभी papdi फ्राई हो गई है। इसे अब हम निकाल लेंगे झारा में। अच्छे तरीके से इसे फ्राई होने दीजिएगा। और ये देखिए, अब हमारी papdi हो गई है फ्राई। अब इसे मैं एक झारा में निकाल लेती हूँ। इसी तरह से हम सारी papdi को फ्राई करेंगे। इसी साइज से बना रही हूँ फ्रेंड्स, आप चाहे तो छोटी छोटी बना लीजिएगा। इस दिवाली पर इस कुरकुरी चावल की papdi को आप ज़रूर बनाइएगा फ्रेंड्स। अगर आपको पसंद आए तो आपके फ्रेंड्स में, रिश्तेदारों में, सभी में शेयर करिएगा।
फ्रेंड्स, मैं और भी अच्छी अच्छी Diwali special recipes अपलोड करने जा रही हूँ। फ्रेंड्स, आप मेरी रेसिपीज़ को ट्राई ज़रूर करिए और हाँ, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। लेकिन फ्रेंड्स, रेसिपी मेरी ट्राई ज़रूर करिए। इंशाल्लाह कल फिर मैं मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिए, सेफ रहिए। अल्लाह हाफिज़। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching.